12 नमबर का आधार कार्ड देश के हर नागरिक का आधार बन गया है सरकार की हर योजना के लिए आधार कार्ड खरीब खरीब जरूरी है लेकिन अब नीले रंग के आधार कार्ड की खबर से लोग परिशान है सवाल पूछ रहे हैं कि क्या सरकार ने आधार कार्ड में फिर कोई बदलाब किया है तो जवाब है नहीं नीले रंग का आधार कार्ड उन बच्चों के लिए है जिनकी उम्र पांच साल से कम है क्योंकि 5 साल से कम उम्र के बच्चों की बायोमेट्रिक जानकारी नहीं लिजा सकती इसलिए उनका आधार कार्ड नहीं बनता है कैसे बनता है ब्लू रंग का बाल आधार कार्ड UIDAI ने पांच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ब्लू कलर का बाल आधार कार्ड पेश किया है इसके लिए रजिस्ट्रेशन केंदर पर जाकर बच्चे के जन्म प्रमान पत्र के आधार पर फॉर्म भरे फॉर्म भरते समय माता-पिता का आधार कार्ड और मोबाइल नमबर जरूर दे फॉर्म भरने के बाद बच्चे की फोटो कीची जाएगी बच्चे का बायोमेट्रिक्स डेटा नहीं लिया जाएगा अब चारिकता पूरी करने के बाद बच्चे के आधार को माता पिता के आधार नंबर से जोड़ दिया जाएगा वेरिफिकेशन पूरा होने के बाद आपके मोबाइल पर एक मेसेज आएगा और 60 दिन के अंदर बलु रंग का बाल आधार कार्ड जारी कर दिया जाएगा बच्चे के उमर 5 साल होने के बाद उसका बायोमेटिक डेटा लेकर उसके खुद का आधार कार्ड जारी कर दिया जाएगा